कि आप मेरे मतलब <laughs> अभी मैं आपको ऐसा नहीं बता रहा कि आप मेरे प्यार में पागल हो जाओगे। दोस्तों मतलब मेरा बताने का मतलब क्या है दोस्तों, अगर आपको किसी भी औरत को अपने प्यार में पागल करना है, अगर आपको ऐसा लगता है ना कि मुझे जो औरत पसंद है वो औरत हमेशा दिन रात मेरे बारे में ही सोचे, उसके दिल और उसके दिमाग में सिर्फ मेरा ही चित्र रहे, यानी कि उसको आपको अपने प्यार में पागल बनाना है कि वो आपके मतलब पीछे ही पड़ जाए। दोस्तों अगर आपको ऐसा दोस्तों करना है ना तो आज का जो वीडियो है ना वो सिर्फ आपके लिए है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपको बाय सपोज किसी भी औरत को अपने प्यार में पागल बनाना है तो आप किसी भी औरत को अपने प्यार में पागल कैसे बना सकते हो। मतलब दोस्तों आप उसको अपने वश में कैसे कर सकते हो कि ऐसा आप दोस्तों क्या करोगे कि जो करने के बाद वो औरत आपके प्यार में ना एकदम पागल हो जाएगी। अगर आप उसके आजू-बाजू में नहीं रहोगे तो उसको ना मतलब अंदर से कुछ ऐ-, ऐसा मतलब ऐसा है ना मतलब सैड सैड लगेगा, यानी कि वो औरत आपके प्यार में पागल हो जाएगी। दोस्तों अगर आपको ऐसा करना है ना तो आज इस वीडियो में मैं आपको ऐसे तीन काम दोस्तों बताने वाला हूँ। क्या बोला मैंने? ऐसा तीन काम मैं आपको बताने वाला हूँ जो काम करने के बाद आप किसी भी औरत को अपने प्यार में पागल कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, मतलब इस बात की मैं गारंटी दो-, दोस्तों लेता हूँ यहाँ पर। दोस्तों अगर आपको जानना है ना कि आप किसी भी औरत को या फिर आप किसी भी मतलब गर्ल को अपने प्यार में पागल कैसे बना सकते हो, तो आज का वीडियो आप स्टार्टिंग से लेकर एंडिंग तक आप पूरा देखें, क्योंकि आधा अधूरा वीडियो देखने से इसका कोई भी फायदा नहीं होने वाला। तो वीडियो को पूरा ही देखें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों देखो, सबसे पहले प्रकार का जो काम है और दोस्तों कौन सा है कि आपको जिस भी औरत को अपने प्यार में पागल बनाना है ना तो उसको अपनी आदत लगवाओ। जी हाँ दोस्तों, क्या बोला मैंने? उसको अपनी आदत लगवाओ। दोस्तों देखो, जो आदत होती है ना, आदत मतलब दोस्तों आदत जो शब्द है ना वो मैं यहाँ पर एक्चुअली नहीं आपको बताऊंगा। आदत नहीं, आप उसको अपनी ना नशा लगवाओ, नशा। अब दोस्तों आप मुझे ऐसा बोलोगे कि भाई तू मतलब जो बोल रहा है ना वो हमें कुछ समझ नहीं आ रहा। देखो दोस्तों, मैं अभी आपको श-, मतलब सिंपल शब्दों में बताता हूँ। दोस्तों आप अगर किसी भी औरत को अपनी आदत या फिर अपनी नशा अगर आप उसको लगवाते हो ना, फॉर एग्जाम्पल आप उसके साथ ना हमेशा बातें करो, चाहे वो आपको भाव दे या फिर वो आपको भाव ना दे, आप उसकी हमेशा ना तारीफ करो। मतलब आप है ना उसको मतलब हमेशा सुबह को, रात को, दोपहर को हमेशा उसको मैसेज भेजो। मतलब दोस्तों ऐसा करने के बाद आप अचानक उसको ये सब करना बंद कर दो। दोस्तों देखो, आदत होती है ना, आदत अगर किसी भी मतलब व्यक्ति की हो या फिर किसी भी चीज़ की, एक बार आदत दोस्तों लग गई ना और उस व्यक्ति को वो चीज़ मतलब बिल्कुल भी नहीं मिल रही है तो वो व्यक्ति उस आदत में पागल हो जाता है। पर दोस्तों अभी दोस्तों आपके ऊपर डिपेंड है कि आप उसको कैसे अपनी आदत लगवाओगे। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने जो आपको मतलब जो फॉर्मूला बताया ना कि आप उसके साथ हमेशा बातें करो, मतलब उसके साथ मतलब हमेशा रहो। दोस्तों मतलब इसके अलावा भी आप दोस्तों कुछ भी काम कर सकते हो, पर मेरा बताने का मतलब क्या है कि ऐसा कुछ करो जो करने के बाद आप उसको अपनी आदत लगवा सकते हो, मतलब आप उसको अपनी ना आदत लगवाओ। दोस्तों देखो जो दूसरे प्रकार का जो काम है जो आपको दोस्तों करना है और दोस्तों कौन सा है कि उसकी हमेशा तारीफ करते रहो और उसको ना कभी-कभी ऐसी चीज़ या फिर ऐसा गिफ्ट उसको देते रहो जो उसको चीज़ नहीं मिल रही है। अब दोस्तों देखो यहाँ पर ना दोस्तों यहाँ पर बहुत बड़ा गेम होता है। दोस्तों अगर आप ही दोस्तों ऐसा दोस्तों मान लो कि अगर मैं आपकी हमेशा तारीफ दोस्तों करता हूँ और आपको कभी ना कभी ना ऐसी चीज़ें भी दोस्तों मैं देता हूँ जो चीज़ें आपको नहीं मिल रही है, तो दोस्तों अभी आप ही मुझे बताओ कि आप मेरे मतलब <laughs> अभी मैं आपको ऐसा नहीं बता रहा कि आप मेरे प्यार में पागल हो जाओगे दोस्तों, मतलब मेरा बताने का मतलब क्या है कि आप मेरे साथ इतने दोस्तों मतलब अटैच हो जाओगे कि नहीं कि अगर मैं आपकी हमेशा तारीफ करता हूँ, अगर मैं आपको ऐसी चीज़ें देता हूँ जो चीज़ें आपको नहीं मिल रही है, तो आप भी दोस्तों ना मेरे से एकदम कनेक्ट दोस्तों हो जाओगे। इससे दोस्तों क्या होता है कि उसके बीच में और आपके बीच में एक बॉन्डिंग बनती है कि ये बंदा ना मतलब एकदम स्पेशल है। और दोस्तों उसके बाद जो तीसरे प्रकार का जो काम है जो दोस्तों बहुत बड़ा ब्रह्मास्त्र है वो दोस्तों कौन सा है कि इमोशनल अटैचमेंट बनाओ। जी हाँ दोस्तों, दोस्तों आप मतलब जब आप मतलब उसके साथ दोस्ती करोगे तो दोस्तों एक बार, सिर्फ एक बार आप कोई ना कोई ऐसा दोस्तों काम करो जो काम उसके लिए कोई भी नहीं कर सकता। जी हाँ दोस्तों, अभी मैं दोस्तों देखो अभी मैं इस पॉइंट को एकदम दोस्तों मतलब भाषण की तरह मैं बिल्कुल भी नहीं खींच रहा, अभी मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में यहाँ पर बता रहा हूँ कि अभी ना दोस्तों आप उसके लिए कोई ना कोई ऐसा एक काम करो जो काम उसके लिए कोई भी बंदा नहीं कर सकता। दोस्तों इससे दोस्तों क्या होगा कि अगर आप बाय सपोज उसके लिए ऐसा कोई ना कोई काम करते हो जो उसके लिए कोई भी नहीं कर सकता, तो उसके ना दोस्तों आप सीधा दिल में जाओगे। जी हाँ दोस्तों, क्या बोला मैंने, उसके आप सीधा दिल में जाओगे। और एक बार अगर आप किसी भी मतलब वुमेन के दिल में जाते हो तो उसको Impress करना, उसको पटाना दोस्तों आपके बाएं हाथ का खेल होता है। दोस्तों ये जो मेरी बात है ना, इस बात को आप अपने दिमाग में गाढ़ बांध लो। दोस्तों बस आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आप जो मैंने आपको काम बताए वो काम दोस्तों अगर आप स्टेप बाय स्टेप प्रॉपरली अच्छी तरीके से अगर आप करते हो ना, तो आप निश्चित किसी भी औरत को अपने प्यार में पागल बनवा सकते हो। तो बस आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।